हेलो क्लास इस वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे अप्लाइंग इंडेंट्स के बारे में तो इंडेंटिंग फीचर बेसिकली इसका हम यूज करके किसी कम्प्लीट पैराग्राफ को या उसकी एक लाइन को ठीक है राइट या लेफ्ट मार्जिन से कि स्पैसिफाइड नंबर ओफ प्लेस पे जो है मूफ कराते हैं तो कैसे हम उसको कराएंगे इसको हम लोग जो है देखते हैं उसके लिए क्या हमें करना होता है तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि पहले उस paragraph को माली जी ये पूरा paragraph है इसकी हमको क्या करने है इंडेंटिंग करनी है तो पहले हम इसको select करेंगे अब हम क्या करेंगे जो left line indent marker ये आप जब top पे आप देख रहे हैं क्या top पे आप देख रहे हैं तो ये basically क्या है indent marker है तो left line indent marker को हम right side की तरफ जो है क्या करेंगे drag करेंगे तो इसको हम लोग drag करते हैं तो ये हमने drag किया तो जब आप इसको drag करना है तो आप ये देख रहे हैं कि ये जो complete paragraph है वो जो है right की तरफ जो है क्या हो रहा है shift हो रहा है तो इसी तरीके से हम जो है ये तो पूरा paragraph था अब मान लिजे हमें पूरे paragraph को नहीं उसकी कुछ एकाद line को मुझे करना है जैसे मान लिजे कि मैं इस paragraph के इस line को मैं select करता हूँ तो अब इसको मैं जो है इस की help से indent कर देता हूँ तो देख रहा है कि उस paragraph की वो particular line ही जो है क्या हो रही है indent होके आपको मिल रही है ओके तो मेरे ख्याल से ये चीज़ आपको clear हुए होगे ओके तो इस वीडियो में इतना है